आप लोगों ने देखा होगा कि आज कल पलूशन का जमाना है पलूशन का इंडेक्स बढ़ता जा रहा है और स्पेशली जो बड़े शहर हो तो इसकी चपेट में आगे है पलूशन के कारण सीजनल वेरियेशन के कारण खांसी और जुकाम के केसिस भी बढ़ते हैं खांसी को किसी तरह की भी हो इसको लाइट लिक नहीं रहना चाहिए है तो यह चोटी सी चीज़ पर आपने बड़ी बार देखा होगा कि इससे बड़े मैनार्ज वेस्ट होते हैं जैसे स्कूल से चुटी आफिस से चुटी काम से चुटी खांसी के लिए बजार में बड़ी तरह की काफिर अवेलेबल हैं पर हमको काफिर चाहिए जो इफेक्टिव भी हो जिसके साइड इफेक्ट्स भी ना हो आपने बड़ी बार सुना होगे शास्त्रों में एक बड़ी चीजों का उलेख है जैसे कुटकी तुलसी पिपली सोमलता यस्टी मदू यह ऐसी चीजें हैं जो कि कुदरती तरीके से खांसी को और ब्रांकाई की इंफ्लमेशन को ठीक करती हैं तो जो आर्यूएदिक प्रोड़क्स हैं यह इन्होंने लाँच किया है हर्बल प्रेपरेशन बाई सेफ शॉप इसमें यह सारी चीजें शामिल की हैं हमको वह काफ सिर्फ चाहिए जिससे नीद नाए बड़ी बार ऐलोपैथिक जो काफ सिर्फ हम यूज करते हैं उनसे नीद आती है अर्यूएदिक काफ सिर्फ से ऐसी कोई समस्या नहीं है थाद रूट थे आती हम है विज बालोपैध को अस्या काफ सिर्फ पर द्याय की आती है